हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं GST Registration का सबसे फास्ट प्रोसेस। GST Registration को करने के लिए अब आपको जो मैं प्रोसेस बताने वाला हूं, अगर आप उस प्रोसेस के थ्रू इसमें करेंगे तो पाँच से सात मिनट के अंदर अंदर आप अपना GST का रजिस्ट्रेशन अप्लाई कर देंगे और वो हंड्रेड परसेंट अप्रूव होगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जिनका हमें ध्यान रखना होता है, आप वो मिस कर देते हैं, फिर इसीलिए वजह से आपके जो रजिस्ट्रेशन है उसमें क्वेरीज आती हैं, वहाँ से क्लैरिफिकेशन रिक्वायर्ड होती हैं। वो सारी चीज़ें अवॉइड करने के लिए आपको वीडियो को पूरा एंड तक पूरा ध्यान से देखना पड़ेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट टाइम व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, काफ़ी सारी वीडियोज हैं, आप एक बार देख लीजिएगा, इसमें काफ़ी आपके बेनिफिट्स के लिए बनाई गई हैं वीडियोज़। तो सबसे पहले हमें जाना है W W dot G S T dot G O V dot in, ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके थ्रू ही हम यहाँ पर रजिस्टर करेंगे। तो यहाँ पर फ्रंट में आपको रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन नहीं मिलेगा, यहाँ पर एक जगह पे रजिस्टर नाउ का यहाँ पर ऑप्शन आएगा, टैक्स पेयर रजिस्ट्रेशन। इसमें भी क्या होता है कि GST में अलग-अलग कैटेगरी के ऑफ रजिस्ट्रेशन होते हैं। जनरली हम जो रजिस्ट्रेशन करते हैं वो एज ए टैक्स पेयर लेते हैं, बट अगर आप आ, की लाइबिलिटी आती है GST में टीडीएस डिडक्ट करने की, टीसीएस डिडक्ट करने की, या फिर आप जो है एनआरआई हैं, यूनाइटेड नेशन बॉडीज, तो सबके लिए अलग-अलग कैटेगरी ऑफ पर्सन है। हम यहाँ पर बात करेंगे टैक्स पेयर की। जनरली हमें tax payer as a tax payer registration, registration करना होता है जब हमारी GST की लाइबिलिटी आती है। इसमें भी दो कैटेगरी होती है, एक नॉर्मल रजिस्ट्रेशन और एक कंपोजिशन रजिस्ट्रेशन। तो उसको करने से पहले सबसे पहले हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हमें यहाँ से जो ऑप्शन हमें आ रहे हैं फ्रंट पे कुछ बेसिक डिटेल्स है उनको एंटर करते हुए ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे एक यूनिक कोड जनरेट करना होता है। तो उसके लिए क्या है कि आप स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं। अब स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन में आप एक स्टेट में भी मल्टीपल रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं आसाम। इसके बाद आपको यहाँ पर इसका, इसके अंदर जो डिस्ट्रिक्ट आते हैं अलग-अलग कि किस डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं, ये स्टेट स्पेसिफिक है, स्टेट और यूटी दोनों चीज़ों में आप जो है कहीं पे भी रजिस्ट्रेशन लेंगे तो वहाँ पर स्टेट के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट है उसको यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आता है legal name of business. Legal name में आप वो डिटेल्स एंटर करेंगे जो भी आपके पैन कार्ड पर यहाँ पर मेंशन है। अगर मैं बात करूँ प्रोप्राइटर की, तो प्रोप्राइटर के केस में जो इंडिविजुअल पर्सन है उनका ही पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है। उससे रिलेटेड उस पर जो भी नाम लिखा हुआ है वो नेम बिल्कुल एज it is यहाँ पर आपको पेस्ट करना है, क्योंकि तीन चीजें इनकम टैक्स की वेबसाइट से डायरेक्ट वेरीफाई होती है, एक तो नेम, दूसरा फादर नेम और तीसरा डेट ऑफ बर्थ। ये होता है अगर आप इंडिविजुअल या प्रोप्राइटर फर्म में जा रहे हैं। अगर पार्टनरशिप फर्म में जा रहे हैं तो पार्टनरशिप फर्म के केस में जो फर्म की जो डेट होगी वो वेरीफाई होगी और उसका जो नेम है वो वेरीफाई होगा। इसी तरह से कंपनी के केस में सेम लगेगा, एओपी, बीओआई या फिर कोई भी आप लीगल एंटिटी जिसका आपके पास पैन कार्ड है उसका आप GST में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सेम यही प्रोसेस आपको लगेगा, उसमें बस थोड़ी सी कुछ पॉइंट्स का अंतर आएगा, वो मैं आपको जब हम नेक्स्ट विंडो पाएंगे तब मैं आपको क्लियर कर दूंगा, ठीक है।
अब इसमें एक पॉइंट ये भी आता है कि अगर आपके पास पहले से ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो भी आप मल्टीपल कितने भी रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आप पैन नंबर पैन नंबर यहाँ पर आप मेंशन करेंगे, उसके बाद यहाँ पर जो पैन पे मेंशन होता है जो नेम, उसी को यहाँ पर लीगल नेम कहते हैं जीएसटी की लैंग्वेज में, वो आपको एंटर करना है। ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, इस पर ओटीपी वेरीफाई करते हुए प्रोसीड कर लेना है। एक टीआरएन नंबर जनरेट होगा, उसको आपको नोट करके अपने पास रखना है, क्योंकि उसी से ही हम आगे प्रोसीड करेंगे। इस तरह से यहाँ पर एक टीआरएन नंबर जनरेट होगा, ये नंबर आपको जो है नोट करके अपने पास रख लेना है, क्योंकि जब भी हम इसका स्टेटस चेक करेंगे तो इसी टीआरएन से हम यहाँ पर लॉगिन करेंगे और ये 15 डेज के लिए वैलिड होगा। अब यहाँ पर प्रोसीड कर देते हैं, इसको कॉपी करके आपको एक सेव जगह पे पेस्ट कर लेना है ताकि आपको फ्यूचर में इसका यूज कर पाए आप। इसके बाद हमें यहाँ पर जहाँ पर हमने न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक किया था वहाँ पर आता है टेम्परेरी रेफरेंस नंबर, उसके थ्रू हमें यहाँ पर लॉगिन करना होता है। तो हर बार आप यहीं से आप लॉगिन करेंगे, ऐसे कॉपी करके मैंने बताया, आप इसको सेव रख लीजिए, जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं आता तब तक ये वैलिड रहता है। फिर इसके बाद ओटीपी आएगा उसी नंबर पे जो आपने email ID mobile number use की थी, वो अब सेम ही आएगा, दोनों पे सेम ही आएगा। उससे पहले एक बार वेरिफिकेशन के लिए वो अलग अलग ओटीपी यहाँ पर रिक्वायर्ड होता है। अब यहाँ से हमें इसको प्रोसेस करना है, एप्लीकेशन जो है टीआरएन के थ्रू जनरेट हो चुका है। अब यहाँ से हमें इसको कंप्लीट कर लेना है, बट लेकिन इतना टाइम यहाँ पर दिया गया है, हम इसको हैंड टू हैंड ही कंप्लीट करेंगे क्योंकि हम यहाँ पर फास्ट मोड में रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, फास्ट रजिस्ट्रेशन के लिए आपका जो है आधार ऑथेंटिकेशन के थ्रू सबमिशन होना जरूरी है। तो उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि आपको जो है अपने आधार को मोबाइल नंबर से लिंक करा लेना है ताकि हम ओटीपी वेरीफाई कर पाएँ। अब यहाँ पर जैसे प्रोप्राइटर फर्म के केस में जो है आप ट्रेड नेम अगर सेम रखना चाहते हैं, लीगल नेम जैसा, मतलब जो भी आपका नेम है तो सेम भी रख सकते हैं। अगर आप डिफरेंट ट्रेड नेम कुछ भी आप रखना चाहें वो यूज कर सकते हैं। पार्टनरशिप फर्म कंपनी के केस में जो भी उनका नेम होता है सेम वही नेम हम यहाँ पर यूज करने की एडवाइस करते हैं, क्योंकि फिर आपका बैंक अकाउंट में भी सभी जगह पे जो आप ट्रेड नेम यूज करेंगे उसी के बेस पर यहाँ पर आपके आगे तक जो भी फर्म में जहाँ पर भी आपके डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं वो ट्रेड नेम के बेस पे ही होंगी। पर लेकिन अगर वो पैन कार्ड से डिफरेंट नाम हो जाता है अदर एंटिटीज पे, प्रोप्राइटर केस में तो आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। कॉन्स्टिट्यूशन के केस में यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है कि आपकी जो, जैसे मैंने पहले कैटेगरी बताई थी किस कैटेगरी के अंदर आप कवर्ड होते हैं, कंपनी है, प्रोप्राइटर है, पार्टनरशिप है, स्टेचुरी बॉडी है, तो यहाँ से आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अगर इंडिविजुअल पर्सन के नाम पर आप रजिस्ट्रेशन लेना है तो प्रोप्राइटरशिप आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है आप यहाँ से चाहें तो डिस्ट्रिक्ट चेंज भी कर सकते हैं, जैसे हमने प्राइमरी यहाँ पर लिया था, बट लेकिन स्टेट आप चेंज नहीं कर पाएंगे। जो जिस स्टेट का आपका टीआरएन होगा उसी स्टेट में आपको रजिस्ट्रेशन लेना होगा, बस डिस्ट्रिक्ट आप चेंज कर पाएंगे यहाँ से। तो यहाँ पर आप ट्रेड नेम लिख लेंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आता है कि क्या आप जो रजिस्ट्रेशन ले रहे हैं, जैसे मैंने कैटेगरी बताई थी कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, या फिर आप जो है कंपोजिशन स्कीम में जाना चाहते हैं। इसके अंडर में यहाँ पर दो स्कीम में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, कंपोजिशन और एक नॉर्मल टैक्स पेयर। तो कंपोजिशन की अपनी कुछ लिमिटेशंस होती हैं, उसका कुछ क्राइटेरिया होता है। तो अगर आप उसके अंदर में फॉल करते हैं सर्विस और गुड्स दोनों ही केस में आप ले सकते हैं। फिक्स परसेंटेज ऑफ टैक्स से आपको यहाँ पर जीएसटी का पेमेंट करना होता है। तो हम यहाँ पर बात करेंगे नॉर्मल रजिस्ट्रेशन की। कंपोजिशन के केस में कुछ नहीं करना, सेम यही प्रोसेस फॉलो करते हो, बस इसको यस कर देना है। फिर बस आपसे ये तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आप एज ए मैन्युफैक्चर के लिए तो ये वाली जो है स्कीम अवेलेबल नहीं है, पर कुछ स्पेसिफाइड पर्सन उनके लिए यहाँ पर अवेलेबल, अगर आप इसमें कैटेगरी में कवर होते हैं तो आपको इसमें सेलेक्ट करने हैं। अदरवाइज तो ये वाला ऑप्शन लेंगे ट्रेडर के लिए, और जो सब सर्विस के लिए है उसके लिए आपको यहाँ पर इस तरह से सेलेक्ट करने हैं। अलग अलग ऑप्शन तीन यहाँ पर दिए गए हैं। वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि कंपोजिशन स्कीम जो है उसके एक लिमिट के अंदर में अगर आप रजिस्ट्रेशन लेंगे तभी वो अप्लाइड होगी। सर्विस के लिए अलग लिमिटेशन है और गुड्स के लिए दो अलग। यहाँ पर अगर हम नॉर्मल करेंगे तो उसको हम बेसिकली इसी तरह से हम रहने देंगे। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर रीजन बताना है। तो रीजन में जनरली हम वॉलेंट्री बेसिस सेलेक्ट करते हैं, बट आप जो है कुछ अदर रीजन्स भी कर सकते हैं। जैसे आपकी लिमिट जो है क्रॉस कर गई है, जैसे ट्वेंटी लाख या फोर्टी लाख की जो लिमिट मिलती है, सर्विस के केस में ट्वेंटी लाख होती है, गुड्स के केस में फोर्टी लाख होती है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चेक कर लेंगे, या फिर अलग अलग ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, हम यहाँ पर भी वॉलेंट्री बेस पर रजिस्ट्रेशन करते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर डेटा आता है कि आपका जो कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस है वो कब से आपने स्टार्ट किया है। तो जब से आपकी लाइबिलिटी आती है उससे विद इन थर्टी डेज आपको ये करना होता है। तो सपोज कीजिए आज हम नाइन्थ में अगर हम यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं तो हम इसके बैक थर्टी डेज तक का यहाँ पर टाइम लिमिट ले सकते हैं। अगर उससे अगर आप ज़्यादा लेते हैं तो भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, बट लेकिन फ्यूचर में हो सकता है आपको कुछ नोटिस आ जाए, तो आप बेटर है कि करंट की डेट ही ले, दस से पंद्रह दिन के गैप से ज़्यादा यहाँ पर सेलेक्ट ना करें। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई रजिस्टर्ड रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी है तो रजिस्ट्रेशन नंबर आप यहाँ से सेलेक्ट करते हुए कब से वो रजिस्ट्रेशन वैलिड है आपके पास, वो जरूर आपको यहाँ पर मेंशन करना है। ऑलरेडी अगर आपके पास जीएसटी आप होल्ड करते हैं किसी अदर स्टेट में या सेम स्टेट में, सेंट्रल एक्साइज रजिस्ट्रेशन और या फिर सर्विस टैक्स का रजिस्ट्रेशन आपके पास पहले पुराना था तो इसकी कोई रिक्वायरमेंट अब फिलहाल नहीं है, आईसी कोड हो गया, इसमें से आप चेक कर लीजिए अगर कोई रजिस्ट्रेशन है। कंपनी केस में मैंडेटरी होता है सी नंबर जो कंपनी एमसीए के रजिस्टर्ड होता है, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, वो डालना जरूरी होता है, एल एल पी के केस में भी जरूरी होता है, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। प्रोप्राइटरी केस में कोई ज़्यादा मैंडेटरी ये नहीं होता है। सेव करके नेक्स्ट स्टेप पे जाना है। यहाँ पर आपको अपनी बेसिक डिटेल्स एंटर करनी है, जैसे कि फादर, अपना खुद का name, father name, date of birth, mobile number, email ID, जो आपने पहले यूज किए थे वही वाला आप यूज कीजिएगा। और ये बेसिक डिटेल्स है, आप अपने अकॉर्डिंग ले लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर डेजिग्नेशन में आप लिखेंगे, अगर आप किसी पार्टनरशिप फर्म के लिए लिख कर रहे हैं तो पार्टनर लिखेंगे, प्रोप्राइटरशिप के लिए कर रहे हैं तो प्रोप्राइटर, कंपनी के लिए डायरेक्टर, सबके लिए आपके जो भी आपको ऑथराइजेशन है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
डायरेक्टर के केस में डी नंबर लिखना भी यहाँ पर जरूरी होता है, तो डी नंबर लिख दीजिए, वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है। लेकिन उन्होंने यहाँ पर सबसे बढ़िया यहाँ पर क्या किया है, डेट है लेटेस्ट, ये फर्स्ट ऑफ मार्च 2022 से अप्लाई हुआ है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अब GST Registration में फास्टनेस क्या आ गई है, इसी वजह से ये फास्ट हो गया थोड़ा सा, क्योंकि अब आपको अपनी लोकेशन जो है ना, जो भी आपका एड्रेस है वो आपको लोकेट करना होगा। यहाँ पर ये मैप जो है, मैप में आपका जो एड्रेस होगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगा। जैसे आप एड्रेस जो है यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद क्या होगा कि अगर जो भी आपने डॉक्यूमेंट लगाए हैं अगर वो इससे वेरीफाइड होते हैं सेम एड्रेस से, तो ये अप्रूव होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक से दो दिन के अंदर अंदर अप्रूव हो जाएगा। बट अगर ये एड्रेस मैच नहीं होता है, जो भी आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अब यहाँ पर यूज करने वाले हैं, तो फिर आपको दिक्कत आने वाली है इसमें। यहाँ पर ये आपसे अभी तो रेजिडेंशियल एड्रेस के लिए कंफर्म कर रहा है कि हो सकता है कि आप किसी अदर स्टेट में रहते हो और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ले रहे हो, तो इस वाले पॉइंट का ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। बट लेकिन जब हम यहाँ पर बिजनेस के लिए, प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस वाले के लिए हम यहाँ पर यूज करेंगे, तब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है। तो यहाँ से आप जो है अपना एड्रेस यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक फोटो सेल्फी भी अपलोड कर सकते हैं, या फिर जो अगर आपके पास कोई पासपोर्ट साइज फोटो है तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। प्रोप्राइटर के केस में ऑथराइज सिग्नेटरी सेम प्रोप्राइटर ही होते हैं। अगर किसी थर्ड पर्सन को आपको ऑथराइज करना है तो फिर उसकी डिटेल्स भी आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। अगर थर्ड पर्सन को आप ऑथराइज बनाना चाहते हैं तो फिर नेक्स्ट स्टेप में ऑथराइज सिग्नेटरी की डिटेल्स में सारी details same PAN number, mobile number, सारी डिटेल्स उनकी जाएगी और एक ऑथराइजेशन लेटर भी आपको अटैच करना होगा। मतलब जीएसटी के केस में आप चाहें तो अगर प्रोप्राइटर है खुद से भी आप हैंडल कर सकते हैं, किसी को ऑथराइज करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली इसमें बात नहीं है। यहाँ पर आपको इस तरह से एड्रेस टाइप करना है और यहाँ से जो भी लोकेशन है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वो लोकेशन यहाँ पर आपको मैप पे आएगी तो उसको सेलेक्ट कर लेना है, बट लेकिन फिर भी हम उसमें एडिट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो डिटेल्स आ रही हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप प्रॉपर एड्रेस जिसकी आप सपोर्टिंग यूज कर रहे हैं, जो मैंने बताया लेटेस्ट इलेक्ट्रिसिटी बिल, उसके साथ हम अदर Documents यूज करेंगे। अगर ओनर डिफरेंट है तो, अगर सेम ओनर है तो फिर कोई रिक्वायरमेंट नहीं आती है। बट आप एक बार चेक कर लीजिएगा कि लेटेस्ट इलेक्ट्रिसिटी बिल के साथ रेंट एग्रीमेंट या फिर कंसेंट लेटर, दोनों में से एक चीज़ का आपको यूज करना होगा अगर ओनर कोई डिफरेंट पर्सन है तो। ठीक है, तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर तो हम जो पर्सन है उसकी डिटेल्स एंटर कर रहे हैं, मतलब यहाँ प्रोप्राइटर केस में प्रोप्राइटर की डिटेल डाल रहे हैं, पर लेकिन जो बिजनेस एड्रेस होगा वहां पर हमें सपोर्टिंग Documents भी एंटर करने होंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है प्राइमरी ऑथराइज सिग्नेटरी। अगर सेम है तो सेम आप यूज करेंगे, डिफरेंट है तो डिफरेंट आप यूज करने वाले हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सेव एंड कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ जाना है। बट अगर आपका यहाँ पर ऑथराइज पर्सन कोई डिफरेंट आप यूज कर रहे हैं तो फिर उसको यस करके उनकी डिटेल्स यहाँ पर एंटर करनी है। अब हमारा नेक्स्ट पार्ट आता है ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव। अगर आपको यहाँ पर ऐड करना है तो वो कर लीजिए, उसकी भी कोई एज सच रिक्वायरमेंट नहीं होती है प्रोप्राइटरशिप के केस में। बट लेकिन पार्टनरशिप फर्म या फिर एलएलपी कंपनी या अदर एंटिटी के केस में आप जो है वो यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर direct principal place of business पे चलते हैं, जो हमारा मेन रजिस्ट्रेशन अप्रूव होने के में यहाँ पर दिक्कत आती है, सबसे मेन एरिया ये वाला रहता है। इसके बाद फिर हम यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज जो भी हम जिसमें डील करने वाले हैं फाइव तक हम एंटर कर सकते हैं, फाइव नंबर तक। फिर उसके बाद नेक्स्ट में आधार ऑथेंटिकेशन और फिर वेरिफिकेशन। बस जो मेन पार्ट होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही वाला है, क्योंकि इसी की वजह से यहाँ पर क्वेरी जाती है, क्लैरिफिकेशन रिक्वायर्ड होती है। अब यहाँ पर जो हमने एड्रेस यूज किया है उस एड्रेस से रिलेटेड हमें यहाँ पर स्टेट वार्ड और सेंट्रल वार्ड यहाँ पर सेलेक्ट करने होते हैं। तो जो भी आपने पिन कोड किया है एंटर, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑटोमेटिकली डिटेल्स आएंगी। इसमें अब जो है ज़्यादा सिलेक्शन का क्राइटेरिया नहीं रहा है, तो यहाँ से आपको अपनी डिटेल्स यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है कि आपकी जो डिटेल्स है वो किस डिवीजन में आ रही है, क्या क्या क्राइटेरिया बन रहा है उसके अकॉर्डिंग। पिन कोड को आपको ध्यान से देखना है, वो चीज़ें चेक करनी है, उसके बाद ही यहाँ पर डिटेल्स आपको एंटर करनी है। और सपोर्टिंग के लिए मैं भी बताने वाला हूँ, उन पॉइंट्स का भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, क्योंकि उसके बेस पर ही यहाँ पर क्राइटेरिया सेट होता है। अब यहाँ पर जो है सबसे पहले हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर दो चीजें एटलीस्ट अटैच करनी होगी। सबसे पहला होता है कि हमें यहाँ पर यूटिलिटी बिल अटैच करना होता है। तो सबसे पहले तो आपसे कंफर्म किया जाता है कि जो एड्रेस आप यूज कर रहे हैं वो कंसेंटेड है, लीज्ड है, अदर है, या आपका खुद का है, रेंटेड है, शेयर्ड है। तो ये आप जैसे सेलेक्ट करेंगे उसके बाद फिर फर्दर क्राइटेरिया आएगा। सपोज यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं ओन, कि इनका खुद का यहाँ पर जो है जो एड्रेस यूज कर रहे हैं वो सेम है। तो पहले यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बिल अटैच करना होगा, फिर उसके बाद यहाँ पर सेकंड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आएगा। अगर हम कंसेंट लेटर की बात करेंगे तो पहले हमें यहाँ पर कंसेंट लेटर अटैच करना होगा। यहाँ से हमें सेलेक्ट करते हुए कंसेंट लेटर अटैच कर देना है। फिर यहाँ पर सेकंड थिंग आएगी कि आपको यूटिलिटी बिल भी यहाँ पर अटैच करना होगा। तो एटलीस्ट आप यहाँ पर जब अपलोड करें तो इस चीज का ध्यान रखिए कि कम से कम आप जो भी एड्रेस है आपका, जहाँ पर आप अपना बिजनेस रजिस्टर करने जा रहे हैं, उसके एटलीस्ट कम से कम यहाँ पर दो प्रूफ अटैच करें। अगर आप ओनर भी हैं तो ओनर के केस में भी आप प्रॉपर्टी की रिसीट होगी आपके पास, या फिर इलेक्ट्रिसिटी बिल तो यहाँ पर करना ही है, कोई टेलीफोन का बिल हो, गवर्नमेंट यूटिलिटी का, या फिर कोई अदर बिल हो जो भी आप आपके यहाँ पर नेम पे आता है ओनरशिप के केस में। कंसेंट लेटर में एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, फॉर्मेट तो आपको आ, मेरे चैनल पर मिल ही जाएगा कंसेंट लेटर का फॉर्मेट, रेंट एग्रीमेंट का फॉर्मेट। इसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो कंसेंट लेटर है वो आपको हंड्रेड रुपीज़ के स्टैम्प पेपर पे नोटराइज करके अटैच करना है, और जो रेंट एग्रीमेंट है वो एटलीस्ट जो है फाइव हंड्रेड के स्टैम्प पेपर पे अटैच करके अटैच कीजिएगा। कभी कभी कम स्टैम्प पेपर की वैल्यू पर भी अप्रूव हो जाते हैं, बट लेकिन उसमें टाइम लिमिट ज़्यादा हो जाता है, तो इतना तो आपको बिजनेस में लॉस हो जाएगा। तो उससे बेटर है कि आप जब भी अप्लाई करें तो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के साथ ही अपलोड करें। अब यहाँ पर आता है ऑप्शन, ये सेलेक्ट करके आप अपलोड कर देंगे। अब यहाँ पर आता है कि नेचर ऑफ एक्टिविटी। इस केस में क्या होता है कि कुछ लोग क्या करते हैं, इसको सब चीजें यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं कि चलो एक बार में सारे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, सर्विस का भी गुड्स का भी।
आपका एड्रेस सपोज कीजिए आपका अपने घर का एड्रेस यूज कर रहे हैं, तो आप बताइए आप अपने घर से किस तरह से ये सारी एक्टिविटीज कैसे कैरी ऑन करेंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप जो भी एड्रेस दे रहे हो, अगर वो आपकी फैक्ट्री का है तो फिर आप फैक्ट्री में तो आप काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हैं। अगर आप किसी घर पे किसी फ्लोर का एड्रेस दे रहे हो तो उसमें आप एक लिमिटेड चीज़ें ही कर सकते हो कि आप अपना ऑफिस बना सकते हो वहाँ से, या वहाँ से आप अपने बिजनेस की सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो। बट वहाँ से आप रिटेल शॉप कैसे कैरी करेंगे अगर आप हाउस का एड्रेस। तो यहाँ पर क्लैरिफिकेशन आने की सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि आपने जो सर्विस यहाँ पर सेलेक्ट किया, सर्विस या फिर जो भी आप गुड्स अगर प्रोवाइड करना चाह रहे हैं, बिजनेस जो एक्टिविटी आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, या फिर हम इसको नेचर ऑफ बिजनेस भी कह सकते हैं, वही आप गलत सेलेक्ट कर लेते हैं। गलत सेलेक्ट कैसे कर लिया आपने कि आपने इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी ले लिया, फिर उसके बाद आपने ये रिटेल सेल वर्क कॉन्टैक्ट सब सर्विस यहाँ पर ले लिया है, और जो आपका जो एड्रेस है वो हाउस एड्रेस है। तो घर से आप इतनी चीजें कैसे प्रोवाइड करेंगे, कैसे नेचर ऑफ बिजनेस कैसे जस्टिफाई होगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जब आप जिस एड्रेस का प्रूफ यहाँ पर अटैच कर रहे हैं उसके लिए आप एक या ज्यादा से ज्यादा केवल दो चीजें यहाँ पर नेचर ऑफ बिजनेस में सेलेक्ट करें। एक बार रजिस्ट्रेशन अप्रूव हो जाएगा, जब रजिस्ट्रेशन अप्रूव हो जाएगा उसके बाद आप फिर चाहे हाथ के हाथ अमेंडमेंट कर लें, इसमें मल्टीपल चीजें आप अटैच कर लें, फिर कोई क्लैरिफिकेशन यहाँ पर नहीं आने वाली। एक बार अप्रूव हो गया तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सर्विस के केस में सर्विस, रिसिपिएंट ऑफ सर्विस या ऑफिस, सेल ऑफ ऑफिस, दो चीजें सेलेक्ट करें। और गुड्स के केस में अगर आप रिटेल बिजनेस करते हैं तो रिटेल, होलसेल करते हैं तो होलसेल, प्रॉपर बिजनेस के केस में बिजनेस, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट सेलेक्ट करें, उसके साथ एक ऑफिस भी एड्रेस अटैच कर लें। तो ज्यादा से ज्यादा दो या तीन वैल्यू यहाँ पर आपको नेचर ऑफ बिजनेस में सेलेक्ट करनी है, सारी यहाँ पर सेलेक्ट नहीं करनी है। अब इस केस में हम क्या करते हैं, इसमें एक पॉइंट का आप यहाँ पर भी ध्यान रखिएगा कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो आपके सिलेक्शन क्राइटेरिया के बेस पे ही सेंट्रल अथॉरिटी को या फिर स्टेट अथॉरिटी को जाता है। तो जनरली देखा जाता है कि स्टेट अथॉरिटी में जो अप्रूवल का टाइम है वो कम लगता है, सेंट्रल में ज़्यादा लगता है। सर्विस के केस में ज़्यादातर रजिस्ट्रेशन सेंट्रल अथॉरिटी के पास जाते हैं। जब आप गुड्स के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे होंगे तो जो आपकी स्टेट अथॉरिटी है वहाँ पे जाएगा। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। बाद में आप एक बार रजिस्ट्रेशन होने के बाद बाद में भी मल्टीपल चेंज कर सकते हैं, अमेंडमेंट कितनी बार भी आप करें उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। ठीक है, यहाँ से सेलेक्ट करते हैं आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हुए नेक्स्ट पे जाना है, फिर बस वेरिफिकेशन करना है, वो भी कर लेते हैं। अब यहाँ से हम जो है गुड्स या सर्विसेज यहाँ पर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर फैसिलिटी है कि आप चाहें तो नेम भी लिख सकते हैं या फिर सर्विस में आपको सर्च करना है। जैसे हम यहाँ पर सर्च करते हैं मैनेजमेंट कंसल्टेंसी, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑटोमेटिकली काफ़ी सारी लिस्ट आ जाएगी। इसमें नीचे जो है व्यू ऑल का ऑप्शन आता है, यहाँ से आप जाएं और अपने अकॉर्डिंग देख लें कि जो भी आपने सर्च में क्राइटेरिया कोड में जो भी आपने यहाँ पर वर्ड एंटर किया है तो उसके अकॉर्डिंग आप सर्च कर सकते हैं आसानी से, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसी तरह से गुड्स के केस में भी सेम फैसिलिटी है, उसी तरह से आप गुड्स की भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं।
फिर उसके बाद यहाँ पर आपको आधार ऑथेंटिकेशन वाले ऑप्शन पे यस करना है। अगर आप इसको नो करते हैं तो इसमें टाइम लिमिट फिर आपकी बढ़ जाएगी। थर्टी डेज तक का टाइम होता है अगर आप आधार ऑथेंटिकेशन के रूट के थ्रू नहीं जाते हैं। अगर आप इस ऑप्शन को यस करते हैं तो इसमें क्या होता है कि आपके आधार से ही यहाँ पर वेरिफिकेशन होगा। जैसे ही मैं वेरीफाई करके सबमिट करूंगा, ईमेल आईडी पर एक ईमेल आएगी, उस पर क्लिक करना है, आधार नंबर एंटर करना है, ओटीपी वेरीफाई कराना है, उसके बाद एआरएन नंबर जनरेट होगा। अगर आप इसको नो करके करते हैं तो फिर टाइम लिमिट थर्टी डेज या उससे ज़्यादा लग सकते हैं। आधार ऑथेंटिकेशन के अंदर ये वाली फैसिलिटी है कि विद इन सेवन डेज जो भी ऑफिसर है उनको या तो इसको अप्रूव करना होगा या फिर अगर उन्हें कुछ डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है तो क्लैरिफिकेशन देना होगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप हमेशा आधार ऑथेंटिकेशन को यस करते हुए ही अपने GST Registration एप्लीकेशन को सबमिट करें, क्योंकि इसमें क्या होता है कि हाई चांसेस रहते हैं ऑटोमेटिक अप्रूवल के। यस करते हुए इसको हम वेरीफाई करके यहाँ पर सबमिट करेंगे। वेरीफाई में बिल्कुल सिंपल डिटेल्स है, यहाँ पर आप ऑटोमेटिकली चेक भी करते रहिएगा। जब तक आपकी प्रोफाइल कंप्लीट नहीं होगी हंड्रेड परसेंट तब तक आप इसको सबमिट नहीं कर पाएंगे। इस तरह से हम यहाँ पर ओटीपी को वेरीफाई कराते हुए एप्लीकेशन को सबमिट करेंगे। फिर उसके बाद एक मैसेज जनरेट होगा, जो भी आपने डिटेल्स एंटर की हैं वो डाटा एक बार वेरीफाई होगा लाइफ टाइम इनकम tax की वेबसाइट से, और उसके बाद जो है ये एप्लीकेशन आपकी सबमिट मानी जाएगी। जब तक आपका एआरएन जनरेट नहीं होता तब तक ये सबमिट नहीं मानी जाएगी। तो यहाँ पर एआरएन जनरेट होने से पहले आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक आधार ऑथेंटिकेशन का मैसेज आएगा, उसको वेरीफाई करना है, वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तभी ये कंप्लीट प्रोसेस माना जाएगा यहाँ पर, जब तक कि एआरएन जनरेट नहीं होता। एक बार एआरएन जनरेट हो गया फिर उससे आप यहाँ पे सर्विस में जाकर रजिस्ट्रेशन में ट्रैक एप्लीकेशन में ट्रैक भी कर सकते हैं उसको। तो इसके सबमिट करने के बाद आपको 10 से 15 मिनट का यहाँ पर वेट करना होगा, उसके बाद मैसेज आएगा। यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी पर आप देखेंगे तो हाइपर लिंक करके एक मैसेज आया होगा, उस वाले मैसेज पर आपको क्लिक करना है। वैसे ये मोबाइल नंबर पर भी आता है। फिर उसके बाद जो है यहाँ से क्लिक here पर क्लिक करते हुए यहाँ पर हमें आधार को वेरीफाई कराना है। इसमें डिटेल्स आएगी ऑटोमेटिकली, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। फिर उसके बाद यहाँ पर आप जो है अगर चाहें तो आधार नंबर लिख सकते हैं, वीआईडी भी लिख सकते हैं, एक टेम्परेरी आईडी जो कि आपके आधार कार्ड पे लिखी हुई होती है, या फिर आधार नंबर यहाँ पर एंटर करें, वैलिडेट आधार पर क्लिक करें, ओटीपी को वेरीफाई कराएं। यहाँ पर आपको ओटीपी एंटर करना है। आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसी पर ही ये ओटीपी आपके रिफ्लेक्ट होगा। वहां से आपको यहाँ पर एंटर करते हुए वैलिडेट पर क्लिक करके वेरीफाई करना है।
यहाँ पर जब आप वेरीफाई कर देंगे तो इस तरह का एक मैसेज आएगा सक्सेसफुल आधार ऑथेंटिकेशन का। तो इसका मतलब अब आपकी एप्लीकेशन जो है प्रॉपरली सबमिट हो चुकी है और आपकी जो ईमेल है उस पर भी इसका कंफर्मेशन आएगा। ईमेल पे चेक कर लीजिएगा, मोबाइल पे भी यहाँ पर इसको आपको कंफर्मेशन मिलेगा कि आपका आपका जो आधार कार्ड है वो जीएसटी से वेरीफाई हो गया है। इसके बाद आपको 10 मिनट के अंदर अंदर ईमेल आ जाएगी एआरएन की। वो एआरएन नंबर एक 15 डिजिट का नंबर होता है, उससे आप अपने जीएसटी को ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जीएसटी की वेबसाइट पर जाना है और ट्रैक एप्लीकेशन से आप यहाँ पर सर्विस में रजिस्ट्रेशन में ट्रैक एप्लीकेशन से सबमिट, जो भी आपने एप्लीकेशन सबमिट किया है उसको आप यहाँ पर ट्रैक कर सकते हैं। इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाया कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो कहाँ तक प्रोसेस हुई है। तो इसको अप्लाई, जब आप अप्लाई करेंगे उसके एक या दो दिन के अंदर आपका ये अप्रूवल हो जाएगा। फिर भी इसमें अगर कोई क्लैरिफिकेशन आती है तो जैसे मैंने बताया बस क्लैरिफिकेशन को आपको उसी टीआरएन नंबर से लॉगिन करते हुए उसी तरह से सबमिट करना है। तो दोस्तों ये था हमारा कंप्लीट प्रोसेस GST Registration करने का। वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है क्योंकि मैंने इसमें आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सारे डिस्कस कर लिए हैं, सब कुछ बता दिए हैं। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर ईमेल कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे चैनल पर आपको काफ़ी सारे वीडियोज मिलेंगे, अगर आपने अभी तक वीडियोज नहीं देखे हैं तो आप उनको देख लीजिएगा, ये आपके बेनिफिट्स होंगे। इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपके नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में या फिर अगर आप अकाउंटेंट हैं, प्रोफेशनल हैं तो भी ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होंगी। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।